आज मैं आपके साथ सेयर करने वाली हूँ रोटी की मज़दा रेसिपी ये हम बची हुई रोटी से बनाएंगे कभी कभा रोटी बच जाती है तो खाने का मन नहीं करता है तो आप उस रोटी को नई रेसिपी बना कर खा सकती है वो भी मज़दा स्वाद वाली तो चले शुर स्वाइब नहीं किया हुआ है इसलिए आप हमें सस्क्राइब कर सपोर्ट करें ताकि और वीडियो लाने का प्रोथ साहन मिलेगा हमने बड़े-बड़े आलू के छोटे-छोटे क्यूब में काट लिये हैं इसको अच्छी तरह से वास करके रख लिये हैं तो चली अब हम प इसमें हम आलू के कटे हुए आलू को डाल देंगे और इसको हाइफ फ्लेम पे तीन से चार मिनट तक भूनेंगे यह ब्राउन क्रिपसी हो जाए सुनहरा होने तक हमें इसे भूनना है तीन से चार मिनट में अच्छे से सुनहरा हो जाएगा तो यह सुनहरा हो चुका है अब इसे हम अलग बॉल में निकाल लेंगे गैस को आफ कर दिया है अब इसको अलग बॉल में निकाल लेंगे जब आलू सुनहरा हो जाता है तो इसका स्वाद बहुत अच्छा लगता है इसमें हम स्वादा नुसा नमक डालेंगे और तिखापन के लिए लाल मिर्ची पाउडर डालेंगे और इसमें एक चमक चाट मसाला डालेंगे आप चाहे तो इसके जगह पर मैगी मसाला भी यूज कर सकती है इसके बाद इसको मिला देंगे ताकि यह सब चिपक जाए और आलू जो है सुनहरा भुना है तो इसमें ज तो यह है रात की आप चाहे तो इसके जगह पर बचीवी रोटियों को यूज कर सकती है तो यह दो बचीवी रोटियां है जिसको हमने यूज किया एक रोटी को हम इसमें छेद करेंगे काटे वाली चमस से आप चाहे तो चाकू की शायता से इसको छेद कर सकती है और दूसरी रोटी को छेद नहीं करना है उसका हम एक ट्रिक बताएंगे तो चलिए हम गैस की तरफ चलते हैं हमने कडाही में ऐल डाल दिया है और यह जादे गरम हो चुका है जब तेल जादे गरम हो जाए तभी इसमें रोटी डाल करके इसको तलना है दोनों तरफ इसे सुनहरा होने तक हम तलेंगे ताकि यह कुरकुरा हो जाए जब एक कुरकुरा हो जाता है तो इसको आप चाहे तो अचार चटनी या केचप के साथ आप खा सकते हैं और यह दूसरा रोटी है जो बीना छेट की हुई वाली रोटी है इसे भी हम दोनों तरफ नहरा होने तक तलेंगे तो इसे तोड़ने पर देखिए कितना कुरकुरा है और जो हमने रोटी छेट किये थे वो रोटी है इस पर केचप हम लगा रहे हैं आप चाहे तो पीजा सॉस भी लगा सकती है इसके उपर चीज रख रहे हैं आप चाहे तो मुजरीला चीज भी यूज कर सकती हैं इसको चारो तरफ से छोटे छोटे टुकड़ों में रख देंगे फिर इसके उपर से जो आलू हमने सुना रहा होने तक भूने थे वो आलू को रख देंगे इसके उपर प्याज भी रख देंगे और इसके बाद से टमाटर सिमला मिर्च और हरी मिर्च से भी इसको गार्निस कर देंगे अगर बची हुई सबजिया है तो आप इसे भी इसमें डाल सकती हैं इसके उपर से फिर एक कोट चीज का हम डाल देंगे छोटे छोटे टुकड़े करके इसे हम रोटी चाट पीजा कहते हैं रोटी चाट पीजा बहुत तेश्टी बना है इसके बाद इसमें औरिगेनो पौडर डाल देंगे आप चाहिए इसके उपर पीजा मसाला भी डाल सकती है एक पैन को गरम कर देंगे उसमें ये प्लेट में रख करके इसमें रख देंगे और इसको दो से तीन मिनट बस इसको ढख करके पकाना है देखे दो से तीन मिनट हो गया है अब इसको हम इसमें से निकाल देंगे चीज भी मेल्ड हो गया है देखे कितना अच्छा बना है रोटी पीजा चाट आप इसे बची हुई रोटियों को बना करके इसका स्वाद ले सकती है तो चली इसे हम तोड़ते हैं देखे कितना कुरकुरा बना है आप जरूर एक बार ट्राय करें अपने अनुभाव बना कीचन में सेयर करें देखे यह पीछे का भी भाग दिखा रहे हैं जला भी नहीं है देखे कितना अच्छा कुरकुरा रोटी पीजा चाट तयार है अभी तक आप मेरे चैनल पर नए है तो सस्क्राइब जरूर करें अब बेल आइकन को पेस करें लाश्ट तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद थैंक्यू क्टुछ। जय सैं если देखेने के अजै़ को भी मेरे है अवाद वीडियो देखेक〜 वीडियो देखे संभ है दमन पर नहीं देखे